नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि राजस्थान पुलिस का रिजल्ट जारी हो चुका है। आपको सबसे पहले रिजल्ट है कहाँ पर देखना और कैसे देखना है कि आप रिजल्ट सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलो हम बात करते हैं कि आपको कहाँ पर और कैसे है रिजल्ट सबसे पहले देख पाएंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए अभी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। उसी के सामने जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे जरूर ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस का रिजल्ट जारी हो चुका है, आपको सबसे पहले रिजल्ट कहां पर और कैसे देखना है उसकी ट्रिक बताऊंगा मैं इस वीडियो में। तो आप सबसे पहले है वो रिजल्ट देख पाएंगे। चलो वीडियो में बात करते हैं कैसे देखना है आपको रिजल्ट। सबसे पहले रिजल्ट देखने के लिए आपको है गूगल गूगल में आना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना होगा S S O I D, S S O dot Rajasthan dot G O V dot in. उसके बाद आपके सामने है वो पोर्टल खुलेगा जिसमें आपको अपनी S S O I D लगानी है और अपने पासवर्ड लगाने हैं। जैसे ही आप पासवर्ड लगाकर उसे लॉगिन करोगे तो आपके सामने ये पोर्टल खुल जाएगा। ये पोर्टल खुलने के बाद आपको रिक्वायरमेंट पोर्टल जो स्टार्क दो है उस पर जाना होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ वो कहाँ पर और कैसे मिलेगा। जैसे ये आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको ओके करना है। सभी को नीचे नहीं आना है, सभी के किसी के ऊपर किसी के कहीं पे मिल जाएगा। आपको रिक्वायरमेंट स्टार्क दो देखना है। उसके बाद इस पर आपको ओके कर देना है। इस पर ओके कर लीजिए आप। ओके करने के बाद है वो ये ओपन हो जाएगा। अभी साइट थोड़ी बिजी चल रही है इसीलिए थोड़ी ये ओपन हो गया। ओपन होने के बाद ये आपको यहाँ पर दिखाएगा कि ये किसके नाम पे आईडी है। जैसे ये दिखा रहा है हाई गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशन के नाम पर ये आईडी है। और यहाँ पर आने के बाद है आपको यहाँ पर नीचे आने के बाद व्यू मोर पे ओके करना है। जो व्यू मोर दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर आपको ओके करना है। इसके बाद यहाँ पर आने के बाद इस पे ओके कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने ये साइट खुल जाएगी जो इसकी ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर ये दिखा देगा कि आपका किस नाम से है वो अपनी S S O I D है, किस नाम से आपको रिजल्ट देखना है वो यहाँ पर दिखाएगा। और यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर है वो देख पाएंगे कि आपने कहाँ से फॉर्म भरा है। जैसे requirement of constable 2018 constable general non TSP district Ajmer से फॉर्म भरा गया है, जिसके बारे में जो गेट रिजल्ट है यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं। रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हुआ है क्योंकि अभी तक रिजल्ट है वो हम बात करें तो कोटा और जयपुर दो ही जिलों के रिजल्ट अभी तक जारी हुए हैं, कोटा और जयपुर का। जैसे ही और किसी ज़िले का रिजल्ट जारी होता है तो आपको जैसे ये दिखाई दे रहा है ऊपर एप्लीकेशन और एडमिट कार्ड, इस कलर का ये आपको दिखाई देगा तो आपका रिजल्ट आ जाएगा ऐसा कलर दिखाई देने पर। इसके बाद आप इस पर ओके करोगे तो आपको अपना रिजल्ट आपके सामने होगा कि आपके कितने नंबर आए हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन व फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, आपको कैसे और कहां पर देखना है।
ये तो एस एस I D के माध्यम से, अगर आपके पास एस एस I D नहीं है तो भी आप देख सकते हैं। उसमें आपको अपने रोल नंबर टाइप करने हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन व फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, कैसे और कहाँ पर देखना है। तो एक बात ध्यान में रखिए, जैसे ही रिजल्ट आता है तो ये इस कलर का हो जाएगा। उसके बाद आप रिजल्ट है वो यहाँ पर देख पाएंगे कि आपका रिजल्ट है वो क्या रहा। यहाँ पर ओके करने के बाद है आपके सामने आपका रिजल्ट होगा, इस तरह का कलर हो जाएगा रिजल्ट आने के बाद। तो आपके कितने नंबर आते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए कि आपके कितने नंबर आए हैं। इसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसी के साथ में नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल लिंक भी दे दूंगा, जहां से भी आप सीधे राजस्थान पुलिस का रिजल्ट देख सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूं कैसे देखना है आपको रिजल्ट। इस साइट का मैं लिंक दे दूंगा, इसके माध्यम से आप सीधा देख सकते हैं अपने रोल नंबर से रिजल्ट। अभी तक सर्विस है वो इस पर लोड ज़्यादा पड़ा हुआ है तो इस पर रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा है। अब जैसे ही अभी बहुत सारे बच्चे हैं तो लगभग आप मान के चल सकते हो चौदह लाख से भी ज़्यादा बच्चे रिजल्ट देख रहे हैं, तो इसीलिए इस पर लोड है। जैसे ही इसके माध्यम से आप रिजल्ट देख सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद आप देख सकते हैं इस पर अभी तक लोड ज़्यादा है, इसीलिए साइट वेस्ट चल रही है। तो धन्यवाद दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए इस लाल बटन को दबाएं, सब्सक्राइब करें। उसी के सामने जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे ज़रूर ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।